नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 29 जून। चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों की संख्या 9000 के पार। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन जारी किए गए दूसरे अपडेट तक 245 नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद बिहार में प्रभावितों की कुल संख्या 9224 हो गई है। पाए गए मामलों में प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में 10, Arwal में 3, Aurangabad में 8, Begusarai में 9, Bhagalpur में 40, Bhojpur में 10, Buxar में 2, Gaya में 6, Gopalganj में 3, Jamui में 2, Jehanabad में 13, Kaimur में 6, Katihar में 7, Kishanganj में 1, Lakhisarai में 2, Madhubani में 5, Munger में 7, Muzaffarpur में 2, Nalanda में 16, Nawada में 5, पश्चिम चंपारण में 6, Patna में 23, पूर्वी चंपारण में 1, Purnia में 2, Rohtas में 8, Samastipur में 10, Saran में 7, Sheikhpura में 6, Shivhar में 1, Sitamarhi में 2, Siwan में 2, Supaul में 7, Vaishali में 13 मामले सामने आए हैं। वहीं दूसरी तरफ इससे ठीक होने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन शाम 4 बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार बिहार में कुल मिलाकर 7,156 मरीज ठीक हो चुके हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बिहार में कोविड-19 से ठीक होने वालों की दर 78% है और अब तक इससे 62 लोगों की जान जा चुकी है। बिहार की औद्योगिकी नीति में लकड़ी आधारित उद्योग किया गया शामिल। बीते दिन उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने बिहार की औद्योगिकी नीति में लकड़ी आधारित उद्योग को शामिल करने का फैसला सुनाया है, जिसके बाद काठ को औद्योगिकी क्षेत्र में शामिल करने से राज्य में किसानों के करोड़ों पेड़ को अब बाजार मिल जाएगा। इसके साथ ही बांस की खेती को भी प्रोत्साहित करने के लिए 2-2 टिश्यू कल्चर लैब भी स्थापित किए जा रहे हैं। इससे कागज उद्योग, सिलाई, plyboard, laminated veneer timber आधारित उद्योग को भी बढ़ावा मिलेगा। बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने समय पर चुनाव के आयोजन की जताई संभावना। बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने बीते दिन बिहार में विधानसभा चुनाव के समय पर आयोजन होने की संभावना जताई है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि पुलिस मुख्यालय स्तर पर विधानसभा चुनाव को लेकर के तैयारियां जोर शोर से जारी है। जिसके तहत उन्होंने यह भी बताया कि समाहरणालय स्थित NIC के जिले के तमाम पंचायत जनप्रतिनिधियों के साथ जारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बाद इस बात का फैसला लिया गया है कि चुनाव की तैयारियां पुलिस मुख्यालय के स्तर से जोर शोर से करवाई जाए। निश्चित समय पर चुनाव संपन्न होने की पूरी उम्मीद है। बिहार के 8 जिलों में बारिश की जताई गई संभावना। बिहार में मानसून का असर जोर शोर से देखने को मिल रहा है। वहीं इसी बीच आने वाले 72 घंटे में मौसम विभाग के अनुसार बिहार के 8 जिलों में झमाझम बारिश होने की उम्मीद जताई गई है, जिसके तहत मौसम विभाग में पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, Gopalganj, Siwan, Araria, Kishanganj, Katihar और सहरसा में भारी बारिश होने की संभावना जाहिर की है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग ने राजधानी Patna में हल्की बारिश होने की बात कही है। बिहार के कैबिनेट मंत्री और उनकी पत्नी निकले कोविड-19 पॉजिटिव। कोविड-19 बिहार में बड़ी तेजी से अपने पैर पसारता जा रहा है। वहीं इसी बीच Katihar के एक कैबिनेट मंत्री और उनकी पत्नी कोविड-19 प्रभावित पाए गए हैं, जिसके बाद दोनों दंपतियों को Katihar के एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। इन दोनों का इलाज जारी है। इससे पहले राजद नेता रघुवंश प्रसाद सिंह और पूर्व सांसद पुतुल कुमारी भी कोविड-19 की चपेट में आ चुके हैं। हालांकि अब उनकी हालत पहले से ठीक है।
पप्पू यादव 4 लोगों के लिए बने मसीहा। जाप प्रमुख पप्पू यादव इन दिनों लोगों के मदद करते नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में उन्होंने एक बार फिर से अपनी उदारता को दर्शाया है। खबरों की माने तो जाप प्रमुख पप्पू यादव ने Rohtas जिले में तिलौथू प्रखंड के एक गांव में पहुंचकर 4 छोटे छोटे लोगों की 5 लाख रुपए की आर्थिक मदद की है और आगे भी आर्थिक मदद करने का आश्वासन दिया है। इतना ही नहीं, इस मौके पर उन्होंने सरकार को भी आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि यह सरकार गूंगी बहरी और अंधी हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात में बिहार के जवानों को किया याद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन मन की बात कार्यक्रम में एक बार फिर से राष्ट्र का संबोधन किया था, जिसमें उन्होंने चीन के साथ कुछ दिनों पहले हुए तनाव में जान गंवाने वाले बिहार सैनिकों को याद किया, जिसके तहत उन्होंने कहा कि जान गंवाने वाले कुंदन के पिता के शब्द मेरे कानों में गूंजते हैं। बिहार के सहरसा जिले के रहने वाले कुंदन के पिता अमरिंदर सिंह ने कहा था कि मेरा अगर और बेटा होता तो मैं उसे भी सेना में भेजता, लेकिन मैं अब अपने पोते को सेना में जरूर भेजूंगा। उनके पिता के ये शब्द मेरे कानों में गूंजते हैं। उनके पूरे परिवार का बलिदान पूजा लायक है। Rohtas के एक प्रखंड को दिया जाएगा दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार। भारत सरकार के पंचायती राज मंत्रालय ने Rohtas के एक प्रखंड को दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार देने का ऐलान जारी किया है। खबरों की माने तो जिले के अकोरही गोला प्रखंड का चयन दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार के लिए किया गया है, जिसके बाद लॉकडाउन के कारण कार्यक्रम स्थगित होने के बाद अब इस प्रखंड को 2 अक्टूबर को सम्मानित किया जाएगा, जिसके बाद प्रखंड के लोगों ने अपनी खुशी जाहिर की है। बिहार के 2 आईएएस अफसरों को सौंपा गया अतिरिक्त प्रभार। बिहार के 2 आईएएस ऑफिसर्स को अतिरिक्त प्रभार सौंप दिया गया है, जिसके तहत आईएएस गोपाल मीना को अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। वहीं आईएएस सुश्री रंजिता को अब मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी निर्वाचन विभाग के पद को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। फिलहाल रंजिता श्रम संसाधन विभाग में श्रम आयुक्त के पद पर तैनात है, जिसके लिए सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हर खेत तक पानी पहुंचाने का किया दावा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हर खेत तक पानी पहुंचाने का दावा किया है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन जल संसाधन विभाग के साथ मिलकर उत्कृष्ट सिंचाई उन्नत फसल अभियान तथा बागमती बाढ़ प्रबंधन योजना फेज 3 और 5 का प्रस्तुतिकरण किया है, जिसको ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कई अहम दिशा निर्देश भी दिए हैं। साथ ही हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाने का लक्ष्य भी रखा है। शरद यादव ने इस साल के चुनाव को ऐतिहासिक होने की कही बात। पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव ने इस साल बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस साल विधानसभा चुनाव ऐतिहासिक होने वाले हैं। यह चुनाव देश का भविष्य तय करेंगे। उन्होंने आगे कहा है कि इस साल देश में कई चीजें हुई हैं जिसने पिछले 70 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिससे राजनीतिक दल की तरफ जनता का चुनाव में झुकाव होगा। उससे पता चल जाएगा कि देश में आगे क्या होने वाला है। बिहार और असम में बाढ़ की संभावना को लेकर गृहमंत्री अमित शाह से हुई बातचीत। बिहार सहित नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में बारिश लगातार देखने को मिल रही है, जिसके बाद नदियों का जलस्तर भी काफी ज्यादा बढ़ गया है। वहीं इसकी वजह से बाढ़ की संभावना बढ़ती दिखाई दे रही है, जिसको ध्यान में रखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल और मंत्री हेमंत विश्व शर्मा के साथ गृहमंत्री अमित शाह ने बातचीत की है। साथ ही केंद्र सरकार की तरफ से हर मुमकिन मदद मुहैया करवाने का भरोसा भी दिलाया है।
पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत के खिलाफ सड़कों पर उतरने वाली है कांग्रेस। बीते 22 दिनों से लगातार पेट्रोल के दाम में बढ़ोतरी देखी जा रही है। हालांकि बीते दिन पेट्रोल के दाम में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, मगर बढ़ते दाम ने आम नागरिकों की परेशानी बढ़ा रखी है, जिसके बाद अब कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ विरोध करने का फैसला लिया है, जिसके तहत बिहार कांग्रेस 29 जून को पेट्रोल डीजल की कीमत में लगातार हो रही बढ़ोतरी के खिलाफ सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करते हुए विरोध करेगी, जिसकी जानकारी बिहार प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष मदन मोहन झा ने दी है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सरकार को लिया आड़े हाथ। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए सरकार को आड़े हाथ लिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि राज्य सरकार बहुत बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन वर्तमान सरकार के राज्य में कई अप्रिय वाकया हुए हैं, लेकिन किसी के खिलाफ आज तक कोई कदम नहीं उठाया गया है। उन्होंने कहा कि बिहार में अब तक 55 घोटाले हुए हैं, जहां पर राज्य सरकार को कदम उठाने चाहिए थे, मगर राज्य सरकार कोई कदम उठाने का मन नहीं बना रही है। बिहार भाजपा ने विधानसभा चुनाव में बहुमत के साथ जीत होने का किया दावा। बिहार भाजपा ने आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर बड़ा दावा किया है, जिसके तहत बीजेपी के वरिष्ठ नेता और उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि आगामी विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से एनडीए 3/4 बहुमत के साथ जीत हासिल करेगी। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि 15 साल तक मनमाने ढंग से सरकार चलाने वाले लोग आज वर्चुअल रैली का विरोध कर रहे हैं। जिन लोगों ने बिहार के सड़कों को गड्ढों में तब्दील कर दिया, अंधेरे में धकेल कर के लालटेन थमा दिया और सुरक्षा व्यवस्था को पूरी तरीके से धूमिल कर दिया है। अप्रेंटिस के पद पर भर्ती के लिए रेलवे ने दिया सभी अभ्यर्थियों को एक और मौका। रेलवे विभाग ने सभी अभ्यर्थियों को अप्रेंटिस के 2792 पदों पर भर्ती के लिए एक और मौका दिया है, जिसके तहत रेलवे विभाग ने सभी अभ्यर्थियों से 9 जुलाई तक आवेदन करने की मांग की है। पूर्वी रेलवे की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन 6 मार्च 2020 से शुरू हो गया था। पहले तो 5 अप्रैल तक आवेदन करने की तारीख थी, मगर कोविड-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण RRC ने एक बार फिर से आवेदन की तारीख को बढ़ाने का फैसला लिया है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट www.rrcer.com पर जाकर आवेदन से जुड़ी तमाम जानकारी ले सकते हैं। उत्तर बिहार के कई जिलों में बारिश के कारण जल जमाव देखने को मिला। बिहार में मानसून के आते ही बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। उत्तर बिहार के कई जिलों में हर दिन बारिश देखने को मिल रही है और इसी बीच नगर निगम की पोल भी खुलकर सामने आ गई है। जानकारी के अनुसार उत्तर बिहार के कई जिलों में रविवार को हुई बारिश से शहरों में जल जमाव देखने को मिला है। नगर निकायों के महीनों से साफ सफाई करने के दावे भी खुलकर सामने आ गए हैं। बारिश इतनी ज्यादा हो गई है कि कई लोगों के घर और परिसर तक पानी जमा हो गया है। सिर्फ उत्तर बिहार के जिले ही नहीं बल्कि राजधानी Patna में भी बारिश के कारण कई इलाके में जल जमाव देखा गया है। गांधी सेतु के समानांतर पुल निर्माण में चीनी कंपनियों के टेंडर को किया गया कैंसिल। भारत चीन सीमा पर तनाव की परिस्थिति लगातार जारी है। इसी बीच केंद्र सरकार ने चीनी कंपनियों को करारा झटका दिया है, जिसके तहत बिहार के Patna में गांधी सेतु के समानांतर बनने वाले पुल के लिए चीनी कंपनियों से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया गया है, जिसकी जानकारी पथ निर्माण मंत्री नंदकिशोर यादव ने दी है और बताया है कि केंद्र सरकार ने गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु के समानांतर बनने वाले पुल में चीन की कंपनियों को दिए गए कॉन्ट्रैक्ट को खत्म कर दिया है। हम अपने देश के मान सम्मान से कभी समझौता नहीं कर सकते हैं।
मध्य बिहार में घुसा टिड्डियों का दल। टिड्डियों का एक बहुत बड़ा दल मध्य बिहार में घुस चुका है, जिसके बाद Patna Jehanabad की सीमा पर सभी को सतर्क कर दिया गया है। इतना ही नहीं, सीमावर्ती जिलों के साथ ही Arwal को भी सतर्क कर दिया गया है। कृषि विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Rohtas, Bhojpur, Siwan, Gopalganj, बेतिया, Kaimur और Rohtas के इलाके में इन्हें देखा गया है। हालांकि कृषि मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने साफ तौर पर कहा है कि बिहार में फसलों की ज्यादा बर्बादी टिड्डियों की वजह से नहीं हुई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी नदियों को जोड़ने की संभावनाओं को तलाशने की कही बात। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जल संसाधन विभाग के अधिकारियों को छोटी छोटी नदियों को आपस में जोड़ने की संभावना तलाशने का आदेश जारी किया है, जिससे प्रदेश में सिंचाई के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध हो सके और जिससे किसानों को जल की समस्या का सामना न करना पड़े। जिसके तहत जल संसाधन विभाग के साथ की गई बैठक के दौरान अधिकारियों को उक्त आदेश दिया गया है। लालू यादव द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को घेरे जाने पर राबड़ी देवी ने भी दी अपनी प्रतिक्रिया। इस साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने, वहीं बिहार में इसको लेकर के राजनीति भी जोर शोर से देखने को मिल रही है। इसी क्रम में बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव द्वारा टिप्पणी करने के बाद राबड़ी देवी ने कोविड-19 को लेकर सरकार को घेरा है, जिसके तहत उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से कहा कि बिहार का बहुचर्चित कोविड-19 मॉडल विश्व के बाकी देश अपना ले तो एक सेकेंड में कोविड-19 खत्म हो जाएगा। ना कोई कोरोना की जांच हो रही है, ना कोई मामला, वेंटिलेटर की कोई व्यवस्था नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर की चिंता और ऊपर से कम केस का खिताब, किसी की जान भी जा रही है तो बोल दो अन्य कारणों से जान गई है, सिंपल। चुनाव की तैयारी पर लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने दी अपनी प्रतिक्रिया। बिहार में कुछ महीने बाद विधानसभा चुनाव का आयोजन करवाया जाना है, जिसको ध्यान में रखकर सभी पार्टियों ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। इसी क्रम में बीते दिन लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने अपने सभी पार्टी के नेताओं को भी हर परिस्थिति के लिए तैयार रहने की नसीहत दी है। साथ ही चुनाव को लेकर पूरी तैयारी रखने की बात भी कही है। इसके साथ ही उन्होंने सभी अधिकारियों से बिहार विधानसभा चुनाव में शिल्पकार की भूमिका में रहने की नसीहत दी है। नाना पाटेकर सुशांत सिंह राजपूत के पिता से मिलने पहुंचे उनके घर। नाना पाटेकर बीते दिन सुशांत सिंह राजपूत के पिता से मिलने उनके राजीव नगर के आवास पर पहुंचे, जहां पहुंचकर उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को श्रद्धांजलि दी। साथ ही सुशांत सिंह राजपूत को इस कदम को उठाने पर मजबूर करने वाले लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाने की मांग भी की है। ज्ञात हो परिवार वालों से मिलकर उन्होंने कहा कि सुशांत काफी उम्दा कलाकार थे, उनकी एक्टिंग का हर कोई कायल था। महेंद्र सिंह धोनी कर सकते हैं शाहरुख खान से भी बेहतर एक्टिंग, उक्त दावा पीयूष पांडे ने किया है, जिसके तहत भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को लेकर हाल ही में पीयूष पांडे ने कई सारी बातों का खुलासा किया है, जिसके तहत उनका मानना है कि महेंद्र सिंह धोनी बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान से भी बेहतर एक्टिंग कर सकते हैं। स्क्रीन पर धोनी सर्वश्रेष्ठ एक्टर हैं। उन्होंने आगे कहा कि अगर आपको मेरी बात पर यकीन आए तो आप 10 साल पहले पुराना एक वीडियो देखिए। धोनी और शाहरुख खान उस विज्ञापन में साथ काम करते नजर आ रहे हैं। जब आप उस विज्ञापन को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि मैं कितना सही हूं। भले ही शाहरुख खान भी उस वीडियो में थे, लेकिन धोनी ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींचा था।
व्हाट्सएप के नए मैसेंजर रूम सर्विस से एक साथ कर सकेंगे 50 लोगों से बात। व्हाट्सएप आए दिन अपने सभी यूजर के लिए नए फीचर लेकर आता है। इसी क्रम में पिछले दिन व्हाट्सएप ने एक बार फिर से अपने सभी यूजर के लिए एक नया फीचर लॉन्च किया है, जिससे कि 50 लोग एक साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बातचीत कर सकते हैं। वहीं कोविड-19 के माहौल में व्हाट्सएप का यह नया फीचर ऑफिस कलीग्स और दोस्तों के साथ कनेक्ट करने में बहुत मदद कर रहा है। इसके लिए बस सभी यूजर को अपना एक नया रूम क्रिएट करना होगा। इसके बाद आप अपने दोस्तों और जानने वालों से कॉन्टैक्ट आराम से कर सकेंगे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रजनीश कुमार, सोनम भारती, पंकज कुमार, मधु कंचन, अमन कुमार, पूजा कुमारी, बिरबल कुमार, जगलाल कुमार, अनिकेत राज, संजीत कुमार, रितिका प्रिया, सिंटू कुमार, रविकांत सिंह, रविशंकर कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, क्या आप चाइनीज उत्पादों के बहिष्कार के पक्ष में है या नहीं? अगर है तो चाइनीज उत्पादों का बहिष्कार करने के लिए कौन कौन से कदम उठा रहे हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।